हलो दोस्तों स्वागत आपका मेरी चैनल के अंदर तो आज किस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने किसी भी एंडुएट फोन का जो प्रॉक्सेमिटी संसर उसको टेस्ट कर सकते हो और चेक कर सतो क्या जो आपका संसर प्रॉक्सेमिटी वाला वो डैम चलो फिर मैं आपको बताता हूं कैसे आपको टेस्ट करना है अपने फोन का प्रॉक्सेमिटी संसर सबसे पहले जाना अप प्ले स्टोर के अंदर प्ले स्टोर में जाने के बाद यहां पर आपको एक अप्लीकेशन डाउनलूड करना गवा हमारे प्रॉक्सेमिटी संसर को टेस्ट करने के लिए यहां पर सर्च पर जाना और यहां पर आपको सर्च करना है प्रॉट्स इमिटी संसर तो काफी सार ऐसेड़ एप्लीकेशन से अपको मिलेंगे कि यहां पर आप download कर से दूलें लेकिन मैं आपको recommend करेंगा यह वाला जो application सिर्फ एक MB का जो application आपको देखने को मलता है और इस application से जो आप सभी sensor का test कर पाऊगे सिर्फ proximity sensor का नहीं आप सभी sensor आपके phone के दर उसको test कर पाऊगे तो finally यह download हो चुका है download होने के बाद यहां पर इसको आप लोग open करने ना open करने बाद कुछ इस त्रिके का interface आएगा यहां पर काफी सरे sensor आपको देखने को मिलेगा light sensor, campus sensor, gyroscope वगरा मिलता है तो हम test करेंगे इस video के अंदर proximity sensor को तो यहां पर आपको test वाला simply test वाले जो option उसके अंदर click करना है और यहां पर आपको बल्ब देखने को मिलेगा 5 cm लिखा वो देखने को मिलेगा तो जैसे ही आप अपने हाथ को speaker के उपर लेकर जाओगे अपने air वाले speaker के उपर तो यहां पर यह बल्ब बंद हो जाएगा और जैसे हटाओगे यह जो है दुबारा चालू हो जाएगा यानि कि हमारा जो proximity sensor वो properly काम कर रहा है मेरे phone गदर अब ऐसा बिल्कुल हो सकते कि आपको जो proximity sensor वो काम ना करता हो यहां पर जैसे आप अपने हाथ रखते हो तो यहां पर आपको जो बल्ब है वो बंद ना हो तो यानि कि आपको जो proximity sensor वो खराब हो चुका होगा इस जगे से तो आपको लोगों को ठीक करने के लिए क्लिए क्लीन कर देना है इसको साफ कर देना है ऐसे एक कोई भी कफ़़ा बलोग यूज करदेना है यहां पर इसको साफ कर देना है और अगर यहां से अगर आपका हो जाता है तो आपका problem solve हो जाएगा proximity sensor का तो मेरे case में जो मेरा जो proximity sensor वो properly काम कर रहा है तो आपके phone के अंजर ऐसा हो सकता है कि काम ना करें तो उस case में आपको जो सर्विस सेंटर जाना होगा या फिर आप किसी shop में जा सकतो अंदर से किसी कचला वगरा अगर अंदर से फस चुका होगा और इस वाज़े से आपको जो proximity sensor वो काम नहीं करता है तो इसके लिए आपको swap में या फिर service center आप लोग चले जाना और यहाँ पर आपको clean करवा देना है या फिर आप घर में अगर खोल के आप clean कर सकते हो तो आप उसको भी कर सकते हो मैं आपको recommend करूँ कि आपकी swap में या फिर service center में जाके इसको fix करवा सकते हो तो यही था आपको लिए वीडियो अगर आपको कोई भी problem है तो आप मुझे comment कर सकते हो तो मिलता हमसे से next वीडियो में